हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो जनरली हम लोगों ने घटना चक्र का जो सीरीज स्टार्ट कर रखा है, मतलब कि अभी हम लोगों ने उसमें हिस्ट्री आधुनिक भारत पूरा देख चुके हैं, मध्यकालीन भारत देख चुके हैं और हम लोग ज्योग्राफी और Polity को रैंडम वाइज लेकर चल रहे हैं। तो आज का जो हमारा Indian polity के क्रम में जो घटना चक्र का जो सीरीज है, उस सीरीज में आज हमारा है लेक्चर नंबर फोर। इससे पहले तीन वीडियो ऑलरेडी भारतीय राजव्यवस्था के अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखे हैं तो जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है कि किस वर्ष में जनगण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया था। तो किस वर्ष में अपनाया गया था? 1950 में। 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा ने जनगण मन को राष्ट्रगान के रूप में अपनाया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, 1950 में। वहीं याद रखिएगा संविधान सभा से और भी चीज़ें, जैसे संविधान सभा जो है वो मई उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता का ये किया था। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज और 26 जनवरी 1950 को राष्ट्र गीत को अपनाया था। वहीं राष्ट्रगान की अगर हम लोग बात करते हैं तो राष्ट्रगान से याद रखिएगा यह रविंद्रनाथ ठाकुर ठाकुर द्वारा मूल रूप से बंगला में रचित था और सर्वप्रथम 1911 के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। नेक्स्ट कह रहा है कि संपूर्ण राष्ट्रगान का वादन यानी गायन काल जो है, तो संपूर्ण राष्ट्रगान का जो गायन काल है वो है बावन सेकंड। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, बावन सेकंड। अच्छा, एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि संक्षिप्त अवधि में कितना सेकंड है इसका गायन। तो संक्षिप्त अवधि में अगर पूछ ले तब आपका आंसर हो जाएगा 20 सेकंड, जिसमें कि राष्ट्रगान के सिर्फ प्रथम और अंतिम पंक्तियां जो है वो गाई जाती हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत शासन द्वारा राजकीय चिन्ह यानी स्टेट एल्बम कब से अंगीकृत या अडॉप्ट किया गया है। तो कब से किया गया? 26 जनवरी 1950 से। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, 26 जनवरी 1950 से। वही याद रखिएगा यह जो है वो सारनाथ वाराणसी स्थित अशोक के सिंह स्तंभ के शीर्ष की अनुकृति है और प्रतीक के नीचे मुंडक उपनिषद में लिखा सूत्र जो है सतमे बजते वो देवनागरी लिपि में अंकित है। नेक्स्ट है हमारा कि भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकार किया। तो राष्ट्रीय ध्वज को कब किया है? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, जब भारतीय संविधान का चौथा अधिवेशन चल रहा था। चौथा अधिवेशन कब से कब चला है? 14 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 31 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस तक, और उसी के बीच में 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत का राष्ट्रीय ध्वज जो है वो स्वीकार किया गया था। राष्ट्रीय ध्वज से याद रखिएगा, राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा में हंसा मेहता के द्वारा प्रस्तुत किया गया था और भारत के राष्ट्रीय ध्वज का पहली बार प्रदर्शन जो है वो 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की मध्यरात्रि को हुआ था। वहीं राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई और लंबाई का जो अनुपात है वो दो अनुपात तीन है।
नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज का जो प्रारूप है वो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया था, यह बिल्कुल सही है। कह रहा है राष्ट्र ध्वज के बीच चक्र में 21 तीलियां हैं, ये गलत है क्योंकि 24 तीलियां हैं। कह रहा है राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई लंबाई का अनुपात तीन अनुपात चार है, ये भी गलत है क्योंकि चौड़ाई और लंबाई का अनुपात जो है वो दो अनुपात तीन है। तो यहाँ पहला सही है और दूसरा और तीसरा जो है वो गलत है। देखिए राष्ट्रीय ध्वज से एक चीज़ याद रखिएगा, जो भारतीय ध्वज संहिता 2002 है उसके अनुसार सभी भारतीय नागरिकों और निजी संस्थानों को राष्ट्रीय ध्वज प्रदर्शन का अधिकार प्राप्त है। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत का राष्ट्रीय पशु है, तो भारत का राष्ट्रीय पशु कौन है? बाघ है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, बाघ है। और बाघ का जो साइंटिफिक नेम है, वैज्ञानिक नाम जो है वो पैंथेरा टाइग्रिस है, ठीक है। और एक चीज़ और याद रखिएगा, देश में बाघों की घटती संख्या को देखते हुए 1973 में बाघ परियोजना भी शुरू की गई थी। अभी एक रिसेंटली आया है बाघ गणना रिपोर्ट 2019। तो बाघ गणना रिपोर्ट जो गणना रिपोर्ट 2019 जो है उसमें बाघों की जो कुल संख्या बताई गई है वो 2967 बताई गई है, जिसमें जो सर्वाधिक है वो मध्य प्रदेश में 526 है, वहीं दूसरे नंबर पर कर्नाटक है जिसमें 524 है। साथ ही साथ याद रखिएगा, एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि 2014 से लेकर 2018 के बीच बाघों की जो आबादी है उसमें कितना वृद्धि हुई है, तो बाघों की आबादी में 33% की वृद्धि हुई है। नेक्स्ट कह रहा है भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है, तो भारत का राष्ट्रीय पुष्प है कमल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी कमल, और इसका वैज्ञानिक नाम जो है वो नेलमबो न्यूसीफेरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारत का राष्ट्रीय पक्षी है, तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन है? मोर है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी मोर, और इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? पावो क्रिस्टेटस, ठीक है। देखिए मैं एक बार सब बोल देता हूं, याद रखिएगा। राष्ट्रीय पुष्प हो गया कमल, राष्ट्रीय वृक्ष हो गया बरगद, राष्ट्रीय फल हो गया आम, राष्ट्रीय वाक्य हो गया सतमेव जयते, राष्ट्रीय नदी हो गई गंगा, राष्ट्रीय जलीय जीव हो गया गंगा डॉल्फिन, और राष्ट्रीय विरासत पशु हो गया हाथी। तो ये इतना सारा चीज आपको ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट कह रहा है भारत भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में चक्र जो है वो किसका प्रतीक है? तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की अगर हम लोग बात करते हैं तो जो केसरिया रंग है वो जागृति, शौर्य और त्याग का प्रतीक है। सफ़ेद रंग जो है वो सत्य और पवित्रता का प्रतीक है। हरा रंग जो है वो जीवन समृद्धि का प्रतीक है। और वहीं अगर हम लोग राष्ट्रीय ध्वज में चक्र की बात करते हैं तो राष्ट्रीय ध्वज में सफ़ेद पट्टी के बीच में नीले रंग का चक्र है, जिसका प्रारूप जो है वो सारनाथ में अशोक के सिंह स्तंभ पर बने चक्र से लिया गया है और यह जो है वो न्याय का प्रतीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, न्याय का प्रतीक है। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत के राष्ट्रीय ध्वज में आरों की कुल संख्या कितनी है, तो चक्रों की कुल संख्या कितनी है? 24 तीलियां हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 24 तीलियां हैं।
नेक्स्ट कह रहा है राष्ट्रीय पंचांग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है यह बताना है। तो कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय पंचांग जो है वो विक्रम संवत पर आधारित है। ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि भारतीय राष्ट्रीय जो पंचांग है वो शक संवत पर आधारित है, ठीक है। और शक संवत आप लोग हिस्ट्री में पढ़ रखे होंगे कि जो जब कनिष्क था वो अठहत्तर ईस्वी में जब वो गद्दी पर बैठता है उसी समय एक संवत चलाता है जो कि शक संवत के नाम से कहलाता है और उसे ही भारत सरकार प्रयोग में लाती है। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं राष्ट्रीय पंचांग की, तो राष्ट्रीय पंचांग का पहला महीना कौन होता है? चैत होता है। और चैत का पहला दिन जो है वो सामान्यतः 22 मार्च और अधिवर्ष में 21 मार्च को पड़ता है। नेक्स्ट कह रहा है राष्ट्रीय पंचांग को जनवरी 26 1950 से अपनाया गया था। ये भी गलत है, क्योंकि राष्ट्रीय पंचांग को 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन से अपनाया गया था। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ना तो एक सही है और ना ही दो सही है। नेक्स्ट कह रहा है कि संविधान के निम्नलिखित में से किस प्रावधान के अंतर्गत भारतीय संसद को नया राज्य बनाने का अधिकार है? तो भारतीय संसद को नया राज्य बनाने का अधिकार है अनुच्छेद तीन के तहत। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अनुच्छेद तीन में आप लोग पढ़ रखे होंगे कि अनुच्छेद तीन के तहत नए राज्य राज्यों के निर्माण, उनके क्षेत्रों, सीमाओं और नाम में परिवर्तन का अधिकार भारतीय संसद में निहित है। लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं अनुच्छेद एक की, तो अनुच्छेद एक के तहत संघ का नाम और राज्य क्षेत्र, और अनुच्छेद दो की बात करते हैं तो अनुच्छेद दो के तहत भारतीय संघ में नए राज्यों के प्रवेश या स्थापना का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट कह रहा है नए राज्य की गठन की शक्ति जो है वो निहित है। तो नए राज्य के गठन की शक्ति जो निहित है वो संसद में निहित है। कौन से अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद तीन। अभी हम लोगों ने देखा अनुच्छेद तीन में क्या है कि संसद विधि द्वारा नए राज्य बना सकती है तथा पहले से अवस्थित राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं और नामों में परिवर्तन कर सकती है। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत के संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसको राज्यों की सीमाओं को परिवर्तित करने की शक्ति प्राप्त है? तो संसद को प्राप्त है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, संसद को प्राप्त है। नेक्स्ट कह रहा है एक राज्य को संघ में सम्मिलित करने अथवा नए राज्यों की स्थापना करने की कार्यपालिकीय शक्ति जो है वो निम्नलिखित में से किसको प्राप्त है? तो ये भी संसद को प्राप्त है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, संसद को प्राप्त है। नेक्स्ट कह रहा है संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत है। तो संविधान के अनुच्छेद एक में यह निर्धारित किया गया है कि भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, राज्यों का यूनियन होगा। एक चीज याद रखिएगा, राज्यों तथा संघ राज्य क्षेत्रों के नाम तथा प्रत्येक के अंतर्गत आने वाले राज्य क्षेत्रों का वर्णन जो है वो संविधान की प्रथम अनुसूची में किया गया है।
नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी एक भारतीय संघ राज्य पद्धति की विशेषता नहीं है, यह पूछ रहा है आपसे। भारत में स्वतंत्र न्यायपालिका है, यह बिल्कुल सही है। कह रहा है केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का स्पष्ट विभाजन किया गया है, यह भी बिल्कुल सही है। फिर आगे कह रहा है संघबद्ध होने वाले इकाइयों को राज्यसभा में असमान प्रतिनिधित्व दिया गया है, यह भी बिल्कुल सही है। आगे कह रहा है कि यह संघबद्ध होने वाली इकाइयों के बीच एक सहमति का परिणाम है, यह गलत है, क्योंकि भारतीय संघ की जो स्थापना है वो संघबद्ध होने वाली इकाइयों के बीच किसी सहमति या समझौते के द्वारा नहीं हुई है, और जो भारतीय संघ से राज्यों मतलब इकाइयों को अलग होने का अधिकार जो है वो नहीं दिया गया है। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन से कथन जो हैं वो नए राज्यों के निर्माण के बारे में सही नहीं है, यह पूछ रहा है आपसे। संसद विधि द्वारा एक नए राज्य का निर्माण कर सकती है, ये तो सही है। कह रहा है इस प्रकार की विधि में संविधान की पहली अनुसूची और चौथी अनुसूची के संशोधन का प्रावधान होगा, ये भी बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है इस प्रकार की विधि को अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के प्रयोजनों के लिए संविधान का संशोधन समझा जाएगा, ये गलत है, क्योंकि देखिए नए राज्यों के निर्माण के लिए जो विधि हेतु अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत जो विशेष प्रक्रिया है मतलब संविधान संशोधन प्रक्रिया जो है वो नहीं अपनाई जाती है, क्योंकि संसद जो है वो साधारण बहुमत से नए राज्यों का निर्माण कर सकती है तथा संविधान के अनुच्छेद चार के दो के अनुसार इस प्रकार की विधि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के प्रयोजनों के लिए संविधान का संशोधन जो है वो नहीं समझी जाती है। नेक्स्ट कह रहा है नए एक नया राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए कैसा बहुमत चाहिए? तो संसद जो है वो साधारण बहुमत चाहिए। संसद जो है वो साधारण बहुमत के द्वारा पारित विधेयक फिर राष्ट्रपति के स्वीकृति मिल जाने पर कानून बन जाता है, जैसे कि नए राज्यों के निर्माण, राज्य क्षेत्र सीमा और नाम में परिवर्तन, यह सब जो है वो साधारण बहुमत से होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, साधारण बहुमत चाहिए। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत में संघ राज्यों का प्रशासन होता है, तो भारत में संघ राज्यों का प्रशासन जो है वो राष्ट्रपति के द्वारा जो नियुक्त किया गया प्रशासक है उसके माध्यम से होता है, यानी कि राष्ट्रपति के द्वारा होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति के द्वारा। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत संघ नहीं है, तो और ये तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि अभी हम लोगों ने देखा है कि भारत क्या है, भारत जो है वो अनुच्छेद एक के अनुसार भारत राज्यों का संघ है, यानी यूनियन ऑफ द स्टेट है। तो पहला तो गलत है। फिर आगे कह रहा है कि किसी भी राज्य का क्षेत्र सीमा, नाम और उसकी सहमति के बिना भी परिवर्तित करने की शक्ति संघीय संसद को प्राप्त है, ये बिल्कुल सही है, क्योंकि देखिए किसी राज्य के क्षेत्र सीमा नाम में अगर परिवर्तन हेतु राज्यों की सहमति जो है वो आवश्यक है अनुच्छेद तीन के अनुसार, लेकिन बाध्यकारी नहीं है। तो इस तरह से ये देखा जाए तो ये गलत हो जाए, ये सही हो जाएगा और ये जो है वो गलत हो जाएगा, मतलब ए सही है और आर गलत है। तो आपका सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट कह रहा है संवैधानिक प्रावधानों के अनुसार राज्यों की सीमाओं को बदलने के लिए सहमति की आवश्यकता नहीं है। अभी हम लोगों ने देखा कि आवश्यकता अगर देखा जाए तो अनुच्छेद तीन के अनुसार है, लेकिन बाध्यकारी नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, राज्य की सहमति की आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन एक नए राज्यों के निर्माण के लिए संवैधानिक उपबंध नहीं है, यह पूछ रहा है। किसी राज्य का क्षेत्र बढ़ाकर यह है, किसी राज्य का क्षेत्र घटाकर है, किसी राज्य का नाम परिवर्तित कर कर है, एक राज्य संघ राज्य क्षेत्र शामिल कर सकेगा, ये नहीं है। क्योंकि देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन के अनुसार किसी राज्य की सीमाएं बदलने, नए राज्य का निर्माण करने अथवा उनके नाम में परिवर्तन करने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ किसको दिया गया है, संसद को दिया गया है। राज्यों को यह अधिकार जो है वो प्राप्त नहीं है। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न कथनों पर विचार कीजिए और दिए गए कूट से बताइए कि इनमें से कौन सही है। संविधान में यूनियन ऑफ स्टेट शब्द प्रयुक्त हुआ है क्योंकि भारतीय राज्यों को अलग होने का अधिकार नहीं है, यह बिल्कुल सही है। क्योंकि देखिए डॉक्टर अंबेडकर के शब्दों में संविधान में प्रयुक्त यूनियन ऑफ स्टेट शब्द का अर्थ होता है संघ राज्य। समझौते का परिणाम नहीं होने के कारण किसी भी राज्य को संघ से बिलग अलग या होने का अधिकार जो है वो नहीं है। फिर कह रहा है एसके धर आयोग ने राज्यों के पुनर्गठन हेतु भाषा के आधार की अपेक्षा प्रशासनिक सुविधा को वरीयता दिया था, बिल्कुल सही है। और एसके धर आयोग से याद रखिएगा 1948, तो ये भी सही है, इसने भाषा के आधार से ज़्यादा प्रशासनिक सुविधा को वरीयता दिया था। फिर आगे कह रहा है पंडित नेहरू, सरदार पटेल और पटाभी सीतारमैया की अध्यक्षता में, जो कि जेवीपी कमेटी आप लोग पढ़े होंगे अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में, उसमें राज्यों के पुनर्गठन में भाषाई आधार के पक्ष में नहीं थी, ये भी बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, तीनों का तीनों जो है वो इसमें सही है। नेक्स्ट कह रहा है कि भारतीय संघात्मक व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही है, यह आपसे पूछ रहा है। भारतीय संविधान के अंतर्गत राज्यों को संघ से अलग होने का अधिकार नहीं है, यह बिल्कुल सही है। कह रहा अलग होने की मात्र वकालत करने पर अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की सुरक्षा मिलेगी, यह गलत है। क्योंकि देखिए भारत से अलग होने की मात्र वकालत करना भी संबंधित विधि के तहत अपराध माना जाता है, इसकी सुरक्षा नहीं मिलती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, केवल एक जो है वो सही है। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय संघ के अंतर्गत किसी राज्य को मिलाने का अधिकार किसे है? तो कि भारतीय संघ के अंतर्गत अनुच्छेद दो जो है उसके अनुसार नए राज्यों का भारतीय संघ में प्रवेश कौन कर सकता है? संसद कर सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है यदि भारतीय संघ में नए राज्य का सृजन किया जाना है तो संविधान की किस अनुसूची का संशोधन करना आवश्यक होगा? तो प्रथम अनुसूची का करना होगा, क्योंकि संविधान की प्रथम अनुसूची में ही राज्यों और उनके क्षेत्रों का विवरण है। तो भारतीय संघ में एक नए राज्य के सृजन हेतु प्रथम अनुसूची में ही संशोधन करना आवश्यक होगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, प्रथम अनुसूची।
नेक्स्ट कह रहा है लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के लिए कितने सीटें आरक्षित है? तो लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के लिए 20 सीटें आरक्षित है। नेक्स्ट कह रहा है राज्य पुनर्गठन आयोग ने 1 नवंबर 1956 को कितने राज्य तथा कितने संघ राज्य बनाए? तो स्वतंत्रता के बाद अगर देखा जाए तो राज्यों के निर्माण के लिए फजल अली की अध्यक्षता में एक राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन हुआ था, जिसकी सिफारिश पर 14 राज्य और 6 संघ राज्य जो है वो स्थापित किए गए थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, 14 राज्य और 6 संघ राज्य। नेक्स्ट कह रहा है भारत में कितने राज्य एवं संघीय प्रदेश हैं? तो देखिए वर्तमान में अगर देखा जाए तो वर्तमान में राज्यों की संख्या 28 है और केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या जो है वो 8 है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट कह रहा है भारत में कितने संघ शासित प्रदेश हैं? तो भारत में अभी 8 संघ शासित प्रदेश हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, 8। कौन कौन है? जम्मू कश्मीर, लद्दाख, दिल्ली, पुडुचेरी, चंडीगढ़, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार और दादर नगर हवेली और दमन दीव जो अभी मर्ज हो गया है। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन संघ राज्य क्षेत्र नहीं है? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, दमन दीप और दादर और नगर हवेली अब ये दोनों मर्ज हो गया है, ये पहले का 2013 का क्वेश्चन है। पुडुचेरी भी है, गोवा नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Goa. Next कह रहा है कि किस राज्य की राजधानी का नाम स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अभी तक नहीं बदला गया है? देखिए अगर हम लोग बात करते हैं तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु की राजधानी थी मद्रास, उसका नया नाम कर दिया गया चेन्नई, इसका तो बदला गया। केरल की बात करते हैं तो केरल की राजधानी थी त्रिवेंद्रम और अब बदल कर कर दिया गया त्रिवेंद्रपुरम, तो इसका भी बदला गया। पश्चिम बंगाल की पहले राजधानी थी कलकत्ता, अब उसका नाम बदल कर कर दिया गया कोलकाता, तो ये भी बदला गया। फिर कह रहा आंध्र प्रदेश, ये जब क्वेश्चन 2005 में पूछा गया था उस समय इस क्वेश्चन का सही आंसर था आंध्र प्रदेश, क्योंकि आंध्र प्रदेश की उस समय राजधानी हैदराबाद थी। लेकिन जब 2014 में आंध्र प्रदेश से अलग होकर तेलंगाना बनता है तो 10 वर्ष तक हैदराबाद ही जो है वो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की संयुक्त राजधानी रहती है। फिर उसके बाद आंध्र प्रदेश की राजधानी जो है वो अमरावती हो जाती है। तो अगर अभी के समक्ष में यह क्वेश्चन देखा जाए तो इसका आंसर नॉन ऑफ these हो जाएगा, लेकिन 2005 में जब क्वेश्चन पूछा गया था तो उस समय इसका आंसर आंध्र प्रदेश था। नेक्स्ट कह रहा है दिल्ली है, तो दिल्ली की अगर हम लोग बात करते हैं तो संविधान की प्रथम अनुसूची के अनुसार दिल्ली एक संघ राज्य क्षेत्र या केंद्र शासित प्रदेश है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, केंद्र शासित प्रदेश। नेक्स्ट कह रहा है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया? तो यह दिया गया 69वां संविधान संशोधन 1991 के द्वारा ही दिल्ली को संघ राज्य क्षेत्र की श्रेणी में कायम रखा गया और इसके लिए एक विधानसभा और मंत्रिपरिषद का उपबंध किया गया। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट कह रहा है भारत के संविधान के अनुच्छेद 240 के अंतर्गत कुछ संघ राज्य क्षेत्रों के लिए विनियम बनाने की राष्ट्रपति की शक्ति के संदर्भ में निम्न में से कौन सा युग्म जो है वो सही सुमेलित नहीं है, यह पूछ रहा है आपसे। अंडमान और निकोबार द्वीप 240 के एक का सही है, 240 के एक का ख लक्षद्वीप सुमेलित है, 240 का एक का ग दमन द्वीप सुमेलित है, 240 के एक का घ पुडुचेरी। अच्छा, यहाँ पूछ रहा है निम्न में से कौन सा युग सुमेलित नहीं है। हाँ, तो 240 का एक पुडुचेरी जो है वो सुमेलित नहीं है क्योंकि ये घ में नहीं बल्कि ड में है। 240 एक के ड में पुडुचेरी है। लेकिन ध्यान रहे कि अब जो है वो दादर और नगर हवेली और दमन द्वीप को मर्ज कर दिया गया है। तो उस समय क्वेश्चन के अकॉर्डिंग 2018 में तो ये आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि ये घ में न होके ड में था। लेकिन अब दमन और दीव और दादर और नगर हवेली को मर्ज कर दिया गया है। तो दादर और नगर हवेली को मर्ज कर देने के बाद जो दादर और नगर हवेली जो था वो 240 के एक के ग में अब कर दिया गया है, ठीक है। और घ में दमन दीव और ड में पुडुचेरी ऐसे। अच्छा, यहाँ देखा जाए तो पहले देखिए सबका मैं सही क्रम बता देता हूँ। अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह 240 के एक का सही है, 240 के एक का खा लक्षद्वीप सुमेलित है, 240 के एक का अड़ा जो है वो पुडुचेरी है, ठीक है। और पहले घ में था दमन द्वीप, ठीक है, घ में था दमन और दीव और ग में था दादर और नगर हवेली। लेकिन फिर दादर और नगर हवेली और दमन और दीव जब मर्ज हो जाता है तो 240 के ए के ग में दादर और नगर हवेली और दमन दीव को स्थापित कर दिया जाता है और 240 के ए का घ जो है उसको ख़त्म कर दिया जाता है। मतलब 240 के ए के घ में जो दमन दीव था उसको ख़त्म कर दिया जाता है, ठीक है, मतलब विलोपित कर दिया जाता है। क्लियर है। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक जो है वो गलत है। गोवा को उन्नीस सौ सतासी में पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ, यह बिल्कुल सही है। द्वीप खंबात की खाड़ी में एक टापू है, यह भी सही है। दमन और दीव को भारतीय संविधान के छप्पनवें संविधान संशोधन द्वारा गोवा से अलग किया गया, ये भी सही है। दादर और नगर हवेली वर्ष उन्नीस सौ चौवन तक फ्रांसीसी उपनिवेशिक शासन के अंतर्गत थे, ये गलत है, बल्कि यह फ्रांसीसी नहीं, यह पुर्तगाली शासन के अधीन थे, ठीक है। दादर और नगर हवेली जो था वो उन्नीस सौ चौवन तक पुर्तगाली शासन के अधीन था। फिर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के भारत के पक्ष में निर्णय आता है और दादर और नगर हवेली जो है वो भारत में मिला लिया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है सिक्किम जो है वो भारत का एक राज्य बनाया गया। तो सिक्किम जो है वो पैंतीसवें संशोधन के अंतर्गत उन्नीस सौ चौहत्तर में भारत का एक एसोसिएट स्टेट मतलब संयुक्त राज्य के रूप में शामिल किया गया। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पैंतीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत। लेकिन ध्यान रहे सिक्किम भारत का पैंतीसवें संविधान संशोधन के तहत एसोसिएट स्टेट के रूप में शामिल हुआ है और पूर्ण राज्य का अगर दर्जा आपसे पूछेगा तो वो होगा छत्तीसवां संविधान संशोधन 1975 के द्वारा।
तो सिक्किम भारत का एसोसिएट स्टेट बना कब? पैंतीसवां संविधान संशोधन के अंतर्गत, और पूर्ण राज्य का दर्जा मिला उसको छत्तीसवां संविधान संशोधन 1975 के द्वारा। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित संविधान संशोधनों में से किसके द्वारा सिक्किम को विधिवत भारत संघ में एक पूर्ण पूर्ण राज्य के रूप में, तो यहाँ पैंतीसवां नहीं होगा आंसर, यहाँ होगा छत्तीसवां संविधान संशोधन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है बिहार को काटकर एक पृथक वनांचल राज्य का बनाना संभव है, राज्य विधानसभा में कानून पारित करके नहीं, राज्यपाल द्वारा अध्यादेश को पारित करके नहीं, संवैधानिक औपचारिकता को समाप्त करके नहीं, इनमें से कोई नहीं होगा, क्योंकि राज्यों के निर्माण करने का अधिकार जो है वो अनुच्छेद तीन के अनुसार सिर्फ और सिर्फ संसद को प्राप्त है। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित भारतीय राज्यों का उनके निर्माण के अनुसार कालानुक्रम बनाएं तथा अंत में दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। छत्तीसगढ़ की अगर हम लोग बात करते हैं तो छत्तीसगढ़ का जो निर्माण है वो एक नवंबर 2000 को हुआ है। अरुणाचल प्रदेश की बात करते हैं तो इसका हुआ है 20 फरवरी 1987 को। सिक्किम की बात करते हैं तो इसका हुआ है 16 मई 1975 को। और झारखंड का तो आप लोगों को याद ही होगा 15 नवंबर 2000 को। अब इसको बड़े आराम से आप लोग अरेंज कर सकते हैं। अरेंज करने के बाद आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट कह रहा है नीचे दिए गए राज्यों को भारत संघ के संपूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त होने का सही कालानुक्रम कौन सा है? तो देखिए ये सही होगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए बी क्यों होगा, क्योंकि ये सीक्वेंस में लिखा हुआ है। नागालैंड कब? उन्नीस में, हरियाणा कब? 1966 में, सिक्किम कब? 1975 में, और अरुणाचल प्रदेश कब? उन्नीस सौ सतासी में। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट कह रहा है छत्तीसगढ़ राज्य जो है वो स्वरूप में आया, तो छत्तीसगढ़ राज्य जिसकी राजधानी है रायपुर, तो यह स्वरूप में आया एक नवंबर 2000 को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट कह रहा है उत्तराखंड राज्य की स्थापना हुई, तो उत्तराखंड राज्य की स्थापना जो है वो 9 नवंबर 2000 को हुई है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न राज्यों का सृजन वर्ष 1960 के बाद हुआ है, इन्हें इनके गठन के आरोही कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और अपना उत्तर दिए गए कूट से चुनिए। हरियाणा कब? 1 नवंबर 1966। सिक्किम कब? 16 मई 1975। मेघालय की बात करते हैं तो 21 जनवरी 1972 और नागालैंड की बात कीजिएगा तो 1 दिसंबर उन्नीस इसको आप सही से अरेंज कीजिएगा, किस क्रम में दे रहा, आरोही क्रम में, तो आरोही क्रम में इसको अरेंज कीजिएगा तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा भारत में निम्नलिखित राज्यों के बनाने का सही कालानुक्रम की पहचान कीजिए और नीचे दिए गए कूट से उत्तर कीजिए। आंध्र प्रदेश की अगर बात करते हैं तो कब? एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को।
हिमाचल प्रदेश की अगर बात करते हैं तो 25 जनवरी 1971 को। वहीं सिक्किम की बात करते हैं तो 16 मई 1975 को। और हरियाणा की बात करते हैं तो 1 नवंबर 1966 को। सही इसका सीक्वेंस बैठाइएगा तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट कह रहा है सूची एक और सूची दो को सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। नागालैंड किससे मैच करेगा? नागालैंड मैच करेगा एक दिसंबर उन्नीस से। यहाँ बासठ नहीं बल्कि तिरसठ होना चाहिए। इसका था एक नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ। वहीं झारखंड की अगर हम लोग बात करते हैं तो क्या पंद्रह नवंबर 2000, तेलंगाना की बात करते हैं तो 2 जून 2014 और सिक्किम की बात करते हैं तो 16 मई उन्नीस सौ पचहत्तर। नेक्स्ट कह रहा है निम्न में से एक कथन असत्य है, बताइए कौन कथन असत्य है ये बताना है। मैसूर राज्य का नया नाम तमिलनाडु रखा गया, यही गलत है क्योंकि मैसूर राज्य का नया नाम कर्नाटक रखा गया, न कि तमिलनाडु रखा गया, तो यही गलत है। गोवा को दमन एवं दीव से अलग किया गया, सही है। बम्बई राज्य गुजरात एवं महाराष्ट्र में विभाजित किया गया, ये भी सही है। हिमाचल प्रदेश पहले संघ शासित प्रदेश की सूची में था, ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, मैसूर राज्य का जो नया नाम है वो कर्नाटक है, तमिलनाडु नहीं है। नेक्स्ट कह रहा है उल्फा अग्रवादी जो है वो किस राज्य से संबंधित है? उल्फा का फुल फॉर्म क्या होता है? United Liberation Front of Assam, तो यानी ये असम से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और इस संगठन का जो उद्देश्य है वो सैन्य संघर्ष के जरिए संप्रभु समाजवादी असम स्थापित करना है। नेक्स्ट कह रहा है पीपुल्स बार ग्रुप नामक आतंकवादी संगठन जो है वो स्थित है, तो यह आंध्र प्रदेश में स्थित है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 1980 में एक कोंडापाली सीतारमैया नामक एक नक्सली नेता ने किया था। नेक्स्ट कह रहा है कावेरी जल विवाद के अंतर्गत कौन कौन राज्य हैं? तो कर्नाटक है, तमिलनाडु है, पुडुचेरी है, केरल है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। वहीं अगर कावेरी की हम लोग बात करते हैं तो कावेरी नदी का उद्गम है कर्नाटक के कुर्ग जिले में स्थित ब्रह्मगिरी पहाड़ियाँ से, और इसकी सहायक नदियां हैं हेमावती, अमरावती, अर्कावती, भवानी, ये सब कुछ कावेरी की सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट कह रहा है भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन किस वर्ष में किया गया था? तो यह किया गया था 1956 में। और फिर भाषा के आधार पर सर्वप्रथम आंध्र प्रदेश को पृथक राज्य के रूप में बनाया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 1956 में। नेक्स्ट कह रहा है भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ? तो भाषाई आधार पर सर्वप्रथम आंध्र प्रदेश का गठन हुआ है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। स्वतंत्र भारत में भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था आंध्र प्रदेश, और उस समय आंध्र प्रदेश की राजधानी कर्नूल थी, याद रखिएगा।
नेक्स्ट कह रहा है आंध्र प्रदेश एक भाषाई राज्य के रूप में गठित किया गया, तो कब किया गया आंध्र प्रदेश? उन्नीस सौ तिरपन में, एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट कह रहा भारत में राज्य पुनर्गठन आयोग की संस्तुति के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन जो है वो किस वर्ष किया गया? तो यह किया गया उन्नीस सौ छप्पन में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ छप्पन। लेकिन राज्य पुनर्गठन जो आयोग था उसका गठन हुआ था उन्नीस सौ तिरपन में, याद रखिएगा। राज्य पुनर्गठन अधिनियम जुलाई उन्नीस सौ छप्पन में पास किया गया था और उसके अनुसार भारत में चौदह राज्य और छः केंद्र शासित प्रदेश स्थापित किए गए थे। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से किस राज्य को केंद्र सरकार के द्वारा विशेष श्रेणी दर्जा कभी नहीं प्रदान किया गया? तो कभी बिहार को ही नहीं प्रदान किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए बिहार। देखिए अभी तक कुल ग्यारह राज्यों को विशेष श्रेणी का दर्जा दिया गया है, जिसमें आठ राज्य जो है वो पूर्वोत्तर भारत से है, मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड और मिजोरम। और साथ ही साथ तीन हिमालयी क्षेत्र हैं, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर, जब वो राज्य के रूप में था तो उसको विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित कथनों में से कौन जो है वो सत्य है, यह पूछ रहा है। कांग्रेस के नागपुर सत्र यानी उन्नीस सौ बीस में, उन्नीस सौ बीस में कांग्रेस के नागपुर सत्र के अधिवेशन किस किसके द्वारा किया गया था? बी राघवाचारी के द्वारा किया गया था। और इसी अधिवेशन के पश्चात प्रांतीय कांग्रेस समितियों का गठन जो है वो भाषाई आधार पर किया गया था। तो यह तो बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है उन्नीस सौ अड़तालीस में कांग्रेस ने भाषाई आधार पर प्रांतों के गठन की मांग को अस्वीकार कर दिया था। ये भी सही है, क्योंकि भारत जो है वो आज़ादी के बाद जब उन्नीस सौ अड़तालीस में संविधान सभा के जो एस के धर के नेतृत्व में भाषाई राज आयोग की नियुक्ति किया था, वही आयोग ने भाषा के आधार पर प्रांतों के गठन को नकार दिया था। तो यहाँ ए और बी दोनों सही है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा भारत के संविधान के किस भाग में हम नागरिकता से संबंधित प्रावधानों को पाते हैं? तो भाग दो में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, भाग दो अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय संविधान निम्न में से कौन सी नागरिकता प्रदान करती है? तो भारतीय संविधान जो है वो एकल नागरिकता प्रदान करती है, मतलब वह जो है वो सिर्फ और सिर्फ भारत का नागरिक होगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, एकल नागरिकता। नेक्स्ट कह रहा है भारत में नागरिकता की निम्नलिखित विशेषताओं में से कौन सी सही है, यह पूछ रहा है आपसे। राज्य तथा राष्ट्र की दोहरी नागरिकता, ये गलत है, ये तो अमेरिका में हुआ करता है। राज्य की एकल नागरिकता, ये भी गलत है। संपूर्ण भारत की एकल नागरिकता, ये सही है, क्योंकि भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती है। देखिए भारतीय नागरिकता जो है वो पांच तरीके से प्राप्त किया जा सकता है, जन्म के द्वारा, रक्त संबंध या वंशक्रम के द्वारा, रजिस्ट्रेशन द्वारा, देशीकरण द्वारा और किसी भूभाग के सम्मिलन द्वारा, इतना ही के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। तो यहाँ पूछ रहा है कि नहीं प्राप्त किया जा सकता। तो जन्म द्वारा किया जा सकता है, देशीकरण द्वारा किया जा सकता है, किसी भूभाग के सम्मिलन द्वारा भी किया जा सकता है। भारतीय बैंक में धमा जन धमा करके मतलब धन जमा करके नहीं पाया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है भारत का एक नागरिक अपनी नागरिकता खो देगा यदि वह, तो देखिए भारत की कोई भी नागरिक जो है वो तीन तरीके से अपनी नागरिकता खो दे सकता है। पहला, भारतीय नागरिकता का वो परित्याग कर दे, दूसरा, स्वेच्छा से अन्य देश की नागरिकता प्राप्त कर ले, और तीसरा, सरकार द्वारा नागरिकता छीन लिया जाए। तो यहाँ कह रहा है कि भारतीय नागरिकता का परित्याग करता है, इसके द्वारा वो खो देगा। स्वेच्छा से अन्य देश की नागरिकता प्राप्त करेगा तब भी वो खो देगा। किसी अन्य देश के नागरिक से विवाह करता है तब वो नहीं खोएगा, और सरकार की आलोचना करने से भी वो नागरिकता नहीं खोएगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, केवल एक और दो से वो अपनी नागरिकता जो है वो खो देगा। नेक्स्ट कह रहा है नागरिकता संशोधन अधिनियम 2015 के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन भारतीय कार्ड धारक प्रवासी नागरिक के रूप में पंजीकृत होने के लिए अर्ह नहीं है? तो वह भारतीय जो विभाजन के उपरांत पाकिस्तान प्रवासी हो गए थे वो पंजीकृत के लिए अर्ह नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कह रहा है कि नागालैंड, असम, मणिपुर, आंध्र प्रदेश, सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश तथा गोवा की प्रादेशिक मांगों को देखते हुए भारत ने संविधान में अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए से लेकर तीन सौ इकहत्तर आई अंतर्विष्ट किए हैं। तो यह जो है वो बिल्कुल सही है। कह रहा है भारत तथा संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधानों में दो राजतंत्र है किंतु नागरिकता एक हरी है। यह गलत है क्योंकि देखिए भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान में दो तंत्र है, संघ और राज्य है, लेकिन भारत में नागरिकता जो है वो एक हरी है और अमेरिका में दोहरी नागरिकता है। तो यह तो गलत हो गया। फिर आगे कह रहा है कोई व्यक्ति जो देशीकरण द्वारा भारत का नागरिक है कभी भी अपनी नागरिकता से वंचित नहीं किया जा सकता है। ये भी गलत है क्योंकि वैसा व्यक्ति जो देशीकरण के द्वारा भारत की नागरिकता प्राप्त करता है उसे नागरिकता अधिनियम 1955 की धारा 10 के अनुसार नागरिकता से वंचित किया जा सकता है। तो यह भी गलत है। तो सिर्फ और सिर्फ पहला सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, केवल एक जो है वो सही है। नेक्स्ट कह रहा है कि किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया है? तो यह जो है वो संयुक्त राज्य अमेरिका में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत है। मतलब वहाँ का जो नागरिक है वो पहले संयुक्त राज्य अमेरिका का और फिर दूसरी उसकी जो नागरिकता होगा वो उस राज्य का जहाँ वो निवास करता है। नेक्स्ट कह रहा है निम्न में से कौन नागरिकता के अर्जन हेतु शर्तों को नियत करने के लिए सक्षम है? तो कौन है? यह भारतीय संविधान के अनुच्छेद ग्यारह में यह स्पष्ट किया गया है कि संसद को नागरिकता के संबंध में विधि बनाने की संपूर्ण शक्ति होगी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, संसद को।
तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। या जो एक चीज़ और मैं आप लोगों को बताता हूँ, नेक्स्ट जो Polity का पार्ट होगा उसमें मूल अधिकार होगा। मूल अधिकार में लगभग सौ से ज़्यादा क्वेश्चन है, वो सारे क्वेश्चंस को हम लोग एक ही वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे। मूल अधिकार से हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है, तो यह नेक्स्ट जो Polity का वीडियो होगा वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होगा, उसको देखना ना भूलें। और इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक ज़रूर कर दे। वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching.